हाँ तो दोस्तों, लगातार पेंट के स्टॉक क्यों गिर रहे हैं उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको पेंट इंडस्ट्री के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो मेन रीज़न जो यहाँ पे वो ये है कि जो क्रूड ऑयल का प्राइस जो 90 डॉलर पर बैरल चल रहा था, तो उसका प्राइस अगर हम देखेंगे तो उसने अराउंड 120 डॉलर पर बैरल का हाई बनाया है। और अगर हम देखेंगे तो एक हफ्ते के अंदर लगभग अराउंड 30 टू 40 परसेंटेज से हमें क्रूड ऑयल की जो प्राइसेस हैं वो बढ़ते हुए नजर आए हैं। तो देखिए अगर कभी भी जो इनका जो मेन रॉ मटेरियल है जो पेंट में यूज़ किया जाता है, अगर उसके प्राइस 30 टू 40 परसेंटेज से बढ़ेंगे तो डेफिनेटली इनकी प्रॉफिटेबिलिटी या फिर इनके जो मार्जिन है उसके ऊपर काफ़ी बुरे तरीके से इम्पैक्ट पड़ेगा और इसीलिए मार्केट इतना नेगेटिव यहाँ पे इन स्टॉक के प्राइसेस पे ले रहा है और इसीलिए हमें इतना सेलिंग प्रेशर स्टॉक पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे तो ये तो शॉर्ट टर्म का व्यू है। हाँ, शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे सेलिंग प्रेशर रह सकता है, क्योंकि जब तक क्रूड ऑयल के प्राइसेस नॉर्मल नहीं हो जाते तो तब तक मार्केट इनके लिए नॉर्मली रिएक्ट नहीं करेगा। तो अगर लॉन्ग टर्म की क्या स्टोरी है, तो देखिए लॉन्ग टर्म में अगर क्रूड ऑयल का प्राइस अगर 100 डॉलर पर बैरल के ऊपर सस्टेन करता है तो वहाँ पे डेफिनेटली ये जो कंपनीज हैं ये अपने प्राइसेस बढ़ाएंगे जो इनका फिनिश प्रोडक्ट है, और वहाँ पे ये सीधा जो अपने कंज्यूमर्स हैं उनके ऊपर पास ऑन करेंगे। देखिए हो सकता है कि अभी 10 से यानी कि अभी 30% इनके जो रॉ मटेरियल के प्राइसेस हैं वो अभी बढ़े हैं, तो एक बार के लिए 10 से 15% राइज करें और उसके 2-3 महीने बाद ये 10 से 15% और अपने प्राइसेस बढ़ाएंगे, इनको अगर लगता है। लेकिन देखिए ये तीनों डोमिनेंट प्लेयर्स हैं, या फिर अगर पूरी पेंट इंडस्ट्री की अगर हम बात करेंगे तो ओवरऑल सब में ये इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप कहीं और से ले लोगे, ऐसा नहीं होने वाला है। जो भी कस्टमर्स वगैरह हैं उनको समझना पड़ेगा, उनकी एक अगर उनको अपना घर कलर करवाना है या फिर उनको कुछ भी कलर करवाना है तो वहाँ पे डेफिनेटली अगर हम देखेंगे तो पूरी इंडस्ट्री में ये प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं कि सिर्फ इन्हीं कंपनीज के अंदर ये प्रॉब्लम है। तो ये बात आपको समझनी चाहिए। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो लॉन्ग टर्म में, long term point of view से अगर हम बात करेंगे तो ये अभी जो प्राइसेस बढ़े हैं तो शॉर्ट टर्म में मार्जिन इंपैक्ट हो जाएंगे, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम पे जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस है वो हमें नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे और वहां पे जो इनके मार्जिन होंगे वो काफी फिनोमिनल आने वाले टाइम पे हो सकते हैं। तो अगर आप इसमें long term point of view से इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि Asian Paint का स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से 23% नीचे आ चुका है और अपने 52 वीक लो पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो देखिए लगातार अभी कल अल्ट्राटेक सीमेंट अपने 52 वीक लो पे था। अगर HDFC bank की बात करेंगे तो वो ऑलमोस्ट अपने 52 वीक लो पे ट्रेड कर रहा है। HDFC life हो गया, उसके अलावा श्री सीमेंट, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो बहुत सारे निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक से हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गया, तो ये सारी कंपनीज की अगर हम बात करेंगे तो 52 वीक लो पे ये कंपनी ट्रेड कर रही है। लेकिन देखिए ये जो कंपनीज हैं यहाँ पे एक अच्छी खासी अर्निंग विजिबिलिटी हमें नज़र आती है और ख़ास करके जो पेंट इंडस्ट्री है और सीमेंट इंडस्ट्री है, अगर आने वाले टाइम पे ये कंपनीज अगर ग्रो नहीं करेगी तो हमारी इकोनॉमी ग्रो नहीं कर सकती, ये बात आपको समझनी चाहिए। क्योंकि जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं होगा तब तक इकोनॉमी ग्रो नहीं हो सकती, क्योंकि एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर ही एक अच्छी नई जॉब अपॉर्चुनिटीज लेके आता है। और एक अच्छा रोड नेटवर्क जब तक अगर आपका डेवलप नहीं हो जाता है, एक अच्छा ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क जब तक आपका नहीं हो जाता है, तो आपके जो, जो इकोनॉमिकल आपकी इकोनॉमी होनी चाहिए वो नहीं हो पाती। तो इसीलिए इनके बिना इकोनॉमी ग्रो नहीं होगी। और मुझे ऐसा लगता है कि आने आने वाले टाइम पे इकोनॉमी काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो होगी और उसमें पेंट इंडस्ट्री और सीमेंट इंडस्ट्री भी हमें ग्रो होते हुए नजर आएंगे। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आप यहाँ पे इन्वेस्ट करने का सोच सकते हैं। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Asian Paint और बाकी पेंट स्टॉक क्यों गिर रहे हैं ये आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.